कक्षा तीसरी, पाठ दो, अपना काम स्वयं करो। पहला प्रश्न है, चिड़िया अपने बच्चों के साथ कहाँ रहती थी? उत्तर, गेहूँ के खेत में। गेहूँ ਹੁੰਦਾ ਕਣਕ। दूसरा प्रश्न, गेहूँ पकने पर किसान क्या करता है? उत्तर, गेहूँ की फसल को काटता है। तीसरा प्रश्न, जब गेहूँ काटने कोई नहीं आया तो किसान ने क्या किया? उत्तर, किसान और उसका बेटा खुद गेहूँ काटने लगे। चौथा प्रश्न, चिड़िया ने क्यों सोचा कि अब उसे खेत से उड़ जाना चाहिए? उत्तर, क्योंकि किसान कल फसल काटने आएगा। पांचवा प्रश्न, चिड़िया के कितने बच्चे थे? उत्तर, तीन बच्चे थे।